सो, दोस्तों आज का vlog है Chennai का मरीना ड्राइव का। और दोस्तों यहाँ पहुँचने के लिए हमने सबसे सस्ता वे लिया था ट्रेन से। तो हम लोगों ने तमिलनाडु एक्सप्रेस से सफ़र किया था Chennai तक का और इसमें अप्रॉक्स तैंतीस घंटे लग गए थे तमिलनाडु एक्सप्रेस से। और रास्ते में काफ़ी अच्छे नज़ारे थे दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं इस vlog को। सो, ट्रेन से हम लोग सुबह छः बजे Chennai पहुँच चुके हैं दोस्तों और काफ़ी प्यारा नज़ारा है यहाँ का। यहाँ से हम लोग होटल के लिए कैब बुक करेंगे। और ये है हमारी तमिलनाडु एक्सप्रेस जिसने हमें MGR Chennai central railway station पे सुबह के सात बजे डॉट ड्रॉप कर दिया है न्यू दिल्ली से लाकर तैंतीस घंटे में दोस्तों। काफ़ी अच्छी ट्रेन थी, काफ़ी अच्छी फैसिलिटीज़ थी इस ट्रेन में। ट्रांसपोर्ट की बात अगर मैं करूं तो दोस्तों हम लोगों ने three wheeler बुक किया था क्योंकि कैब मतलब कैब पर्सन से हमें बात करने में थोड़ी सी लैंग्वेज की प्रॉब्लम आई। बाकी three wheelers people understand Hindi, उनको मतलब हिंदी अच्छे से समझ में आ रही थी। तो उन लोगों ने दो तीन किलोमीटर पे ही हमारा होटल था, होटल जुपिटर, वहाँ पे हमें ड्रॉप कर दिया था आ, बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में। और ये कुछ इस तरह का दिल्ली Chennai सिटी का नज़ारा था, काफ़ी अच्छा नज़ारा था। और यहाँ पे देखोगे कितनी अच्छी बिल्डिंग बनी हुई है। दोस्तों हमने जो होटल बुक किया था उसका नाम था होटल जुपिटर। काफ़ी रीज़नेबल प्राइस है इसके और मरीना ड्राइव से बिल्कुल पास है ये, बिल्कुल एक किलोमीटर का रास्ता था और हम लोगों ने पैदल ही मरीना ड्राइव तक का जो रास्ता था कवर किया था।
तो ये मेरी पूरी फैमिली। तो दोस्तों आज हमें Chennai में पहाड़ों से बहुत मिलवा लिया। आइए मिलवाते हैं आज आपको बीच से और, और पूरे इंडिया के दूसरे सबसे बड़े बीच से Marina Beach. चलिए दोस्तों।
और Marina Beach जाते हुए ये छोटा सा मंदिर जिसके दर्शन करते हुए हम लोग आगे बढ़े हैं। सो दोस्तों आप देख सकते हैं हम पहुंच चुके हैं मरीना ड्राइव के एंट्री गेट पे और मरीना ड्राइव के बिल्कुल साथ में ही बना हुआ है Jayalalithaa जी का आ, म्यूज़ियम। और MGR जो हैं जो यहाँ बहुत भगवान की तरह माने जाते हैं, आज उनकी जो है डेथ एनिवर्सरी भी है, तो इस वजह से काफ़ी पुलिस वगैरह है यहाँ पे। और ये देखिए एंट्री गेट से पहले ही कितना सुंदर ये मास्टरपीस बनाया हुआ है, नेचर बनाया हुआ है यहाँ पे। तो यहाँ पे थोड़ी सी पिक क्लिक करवा के हम लोग आगे बढ़ते हैं।
सो, बीच की एंट्री से पहले ही आपको एक मार्केट सी मिल जाएगी जहाँ पे आपको खाने पीने की चीज़ें और कुछ आ, सामान मिल जाएगा ख़रीदने के लिए। और ये आई बीच की गलियाँ, रेत में पैर रखते हुए हम लोग आगे बढ़ रहे हैं दोस्तों। काफ़ी मतलब अलग सा एक्सपीरियंस लग रहा है क्योंकि अभी तक पहाड़ों पे ही गए थे ना, बीच के दर्शन नहीं किए थे। तो चलिए चलते हैं, थोड़ी धूप थोड़ी छाँव है यहाँ पे। दोस्तों यहाँ पे बीच के कपड़े भी मिल रहे हैं और चेंजिंग रूम भी है, तो आप लोग चेंज वगैरह भी कर सकते हैं। और कैप्स वगैरह, गोगल्स वगैरह, स्लीपर्स वगैरह, ये सब यहाँ पे मिल रहे हैं, जो भी नेसेसरी चीज़ें होती हैं बीच के लिए दोस्तों। तो सब्र करते करते आगे बढ़ रहे हैं, बीच कब दिखेगा आखिर।
अपना नाम बोल दो भैया एक बार।
मेरा नाम तरुण।
तरुण। तो दोस्तों ये तरुण की आ, Marina beach पे शॉप है, जरूर आइए, he is very kind person. और सो दोस्तों भैया ने हमें कैप दे दी है।
और फाइनली चलते चलते आखिर हम पहुंच ही चुके हैं बीच पे दोस्तों। यहाँ पे भी काफ़ी सारी stalls हैं जहाँ पे आप लोग street food का आनंद ले सकते हैं, खा पी सकते हैं। और जो हमारे सीप्स वगैरह होते हैं, मोती वगैरह होते हैं, वो भी यहाँ पे बिक्री होते हैं, तो वो भी आप यहाँ पे ख़रीद सकते हैं। बस थोड़ा सा और चलना पड़ेगा पड़ेगा रेत में, थोड़ी सी धूप और थोड़ी सी गर्मी सहनी पड़ेगी बीच पे आए हो तो दोस्तों। और ये दिख गया समुंदर बीच। और हम अभी सुबह के टाइम आए हैं तब भी यहाँ पे काफ़ी भीड़ है दोस्तों। और मतलब क्योंकि बड़ा बीच है ना और हर कोई यहाँ का एंजॉयमेंट लेना चाहता है, जो भी यहाँ पे घूमने आता है तो Marina beach तो आएगा ही। और ये देखिए कितनी बड़ी बड़ी लहरें उठ रही हैं सुबह के टाइम, काफ़ी अच्छी हवा चल रही है और बहुत बड़ी बड़ी लहरें उठ रही हैं।
मेरे साथ है मेरी फैमिली, ये देखिए ये है मेरी मम्मी और ये देखिए ये है मेरे पापा।
दोस्तों जब भी आप बीच के किनारे आते हैं तो दो तीन चीज़ों का ख्याल अवश्य रखें। सबसे पहली बात, हमेशा शॉर्ट्स ही पहने या आ, मतलब घुटने तक कपड़े पहने, अदरवाइज़ आपके कपड़े जो हैं गीले हो जाएंगे और ये सॉल्टी पानी होता है ना, तो उससे जो है एलर्जी वगैरह भी हो सकती है। दूसरा, जब हवाएं बहुत तेज़ चल रही हों तो समुद्र के बिल्कुल पास ना जाएं, थोड़ा दूर रह के ही लहरों का आनंद लें, बीच का आनंद लें, क्योंकि लहरें कभी भी बहुत बड़ी हो सकती हैं और आपकी जान को खतरा भी हो सकता है, तो सावधानी पूरी बरतें। ये देखिए लोग भी अपनी stalls वगैरह थोड़ी दूर कर रहे हैं समुद्र से, क्योंकि इस टाइम मौसम थोड़ा सा ख़राब हुआ पड़ा है।
तीसरा जो है धूप से बचने के लिए आ, कुछ दुपट्टा या कैप और गोगल्स वगैरह लेके ज़रूर आएँ। यहाँ पे शूज़ पहन कर ना आएँ क्योंकि उसका कोई तुक नहीं बनता, हमेशा जो है स्लीपर्स वगैरह पहन के ही आएँ, चप्पल वगैरह में ही आएँ और आनंद लें बस बीच का। यही सब सावधानियाँ बरतनी है आपको और खूब सारी पिक्स क्लिक करवाएं। और यहाँ पर आप लोग शंख वगैरह ले सकते हैं, सीप्स वगैरह ले सकते हैं, मोती वगैरह परचेज़ कर सकते हैं। काफ़ी रीज़नेबल प्राइस में यहाँ पे ये सब आपको मिल जाएगा। साथ ही यहाँ आपको खाने पीने की स्टॉल भी मिल जाएगी। और दोस्तों यहाँ होती है एक्टिविटीज़। यहाँ पे आप हॉर्स राइडिंग कर सकते हैं, हंड्रेड रुपीज़ पर पर्सन लेते हैं ये लोग और बीच के किनारे करवाते हैं। ये आपको बहुत ही प्यारा सा एक्सपीरियंस हॉर्स राइडिंग का। और आप लोग पिक्स वगैरह भी क्लिक करवा सकते हैं यहाँ पे, जो कि प्रिंटेबल होती है एट द सेम टाइम। और fifty rupees per person, fifty rupees पर पिक्स के हिसाब से यहाँ पे प्रिंटेबल पिक्स भी आपको मिल जाती हैं। और टाइम के साथ साथ यहाँ पे भीड़ भी बढ़ती ही जा रही है। मौसम भी क्योंकि बारिश वाला हो रहा है, धूप नहीं है ना, तो लोग आएंगे और इन्जॉय भी करेंगे, तो काफ़ी भीड़ है यहाँ पे। और देख सकते हो दोस्तों कितना बड़ा बीच है, मतलब ख़त्म ही नहीं हो रहा। अगर मतलब व्यू तो बिल्कुल भी नहीं आएगा जब तक ड्रोन से ना देखो तब तक, आ, मतलब पूरा व्यू तो इस बीच का एक बार में लेना तो पॉसिबल नहीं है। लहरें देखिए कितनी बड़ी बड़ी उठ रही हैं और यहाँ की भीड़ तो मतलब पूछो ही मत। साढ़े ग्यारह बज रहे हैं और धीरे धीरे भीड़ बढ़ती ही जा रही है यहाँ पे। और यहाँ पर कुछ बच्चे बीच के किनारे रेत का आनंद लेते हुए, पानी का आनंद लेते हुए, देखिए कितनी एंथुसियास्टिक वे से ये लोग यहाँ पे खेल रहे हैं और जो है बीच का मज़ा ले रहे हैं, बीच का आनंद ले रहे हैं।
सो, दोस्तों Marina beach तो आपने देख ही लिया कितना बड़ा और कितना प्यारा था। तो चलिए चलते हैं अब MGR auditorium है जो यहाँ का सबसे बड़ा ऑडिटोरियम है और बहुत प्यारा और बहुत अच्छा ऑडिटोरियम माना जाता है। MGR को यहाँ का भगवान माना जाता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों पहले ऑडिटोरियम देखते हैं, उसके बाद यहाँ की कहानी मैं आपको अवश्य बताऊंगी। चलिए दोस्तों चलते हैं। और ऐसे छपरी लोगों को इग्नोर करना।
और ऐसे छपरी लोगों को इग्नोर करना।
सो, यहाँ से एंट्री है MGR और Jayalalithaa Auditorium की। आज MGR की डेथ एनिवर्सरी भी है दोस्तों, तो काफ़ी मतलब शोक सभा यहाँ पे बिठाई गई है और काफ़ी पुलिस वगैरह तैनात भी हैं यहाँ पे, तो उसकी वजह से ऑडिटोरियम वैसे बंद है, बट हाँ आप लोगों को बाहर का नज़ारा दिखाया जा सकता है। तो चलिए दोस्तों एंट्री करते हैं और दिखाते हैं आपको ऑडिटोरियम का, इस प्यारे से ऑडिटोरियम का नज़ारा। सो, दोस्तों अगर आप Jayalalithaa और MGR के बारे में जानते होंगे तो उनके लिए आपके मन में बहुत रिस्पेक्ट होगी, और नहीं जानते तो मैं आपको बता देती हूँ। MGR तमिलनाडु के मुख्यमंत्री रहे थे 1977 से लेकर 1987 तक, और उसके बाद 1991 से लेकर 2016 तक Jayalalithaa जी ने मुख्यमंत्री की पोस्ट संभाली थी यहाँ पे। बीच बीच में एक दो बार हटी थी वो, बट हाँ ये पूरा काल था उनका मुख्यमंत्री का तमिलनाडु में दो हज़ार उन्नीस सौ इक्यानवे से 2016 तक। Jayalalithaa और MGR जी ने काफ़ी फ़िल्मों में भी एक साथ काम किया था, वो लोग को वो को स्टार्स भी थे। और उन्नीस सौ सतासी में MGR की डेथ हो गई, 24 दिसंबर उन्नीस सौ सतासी को उनकी डेथ हुई थी और आज उन्हीं की डेथ एनिवर्सरी मनाई जा रही है। लोग यहाँ उन्हें श्रद्धांजलि देने आए हैं। तो इस ऑडिटोरियम में MGR और Jayalalithaa जी की समाधि बनाई गई है और उन्हीं का ही ऑडिटोरियम बनाया गया है। उनकी जो भी मेमोरीज़ की चीज़ें हैं वो यहाँ पे रखी गई हैं और उनकी समाधि के आसपास काफ़ी उनकी तस्वीरें वगैरह रखी गई हैं। तो चलिए दोस्तों दिखाते हैं आपको इस जगह पे Jayalalithaa जी और MGR के बारे में तो आपको मैंने बता ही दिया। और ज़्यादा अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो Jayalalithaa जी की एक मूवी भी आई थी कंगना रनौत की, जिसका नाम था थलावी। बहुत ही अच्छी मूवी थी, मतलब मैंने तो यहाँ विज़िट करने के बाद ही देखी थी। बहुत प्यारी स्टोरी है उनकी।
और दोस्तों ये देखिए कुछ लोग हैं जो श्रद्धांजलि देने के लिए शांतिपूर्वक खड़े हुए हैं और ये बच्चों को छोड़ के सब श्रद्धांजलि दे रहे हैं यहाँ पे।
सो, दोस्तों ऑडिटोरियम में हम लोग आए हुए हैं और आज जो MGR हैं उनकी डेथ एनिवर्सरी है। आज के दिन वो शहीद हुए थे 24 दिसंबर उन्नीस सौ सतासी में और इसी वजह से यहाँ पे बहुत भीड़ है। लोग उनको याद करने के लिए यहाँ पे पहुँचे हुए हैं, उनको श्रद्धांजलि देने के लिए यहाँ पे पहुँचे हुए हैं।
सो, दोस्तों ये हैं Jayalalithaa जी, थलावी जी, और यहाँ पे है इनकी समाधि जहाँ पे लोग इनको आज के दिन श्रद्धांजलि देने पहुँचे हैं। आज MGR की डेथ एनिवर्सरी है, बट को स्टार होने के नाते इनको भी आज श्रद्धांजलि दी जा रही है। और यहाँ पे जो है इनके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है। और ये सामने है अम्मा म्यूज़ियम, बट क्योंकि बताया ना MGR की डेथ एनिवर्सरी की वजह से आज म्यूज़ियम बंद है, हम लोग जो है सिर्फ श्रद्धांजलि दे सकते हैं और बाहर से ही ऑडिटोरियम वगैरह देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों एक बार दिखाते हैं आपको MGR की आ, समाधि और किस तरह लोग वहाँ पे श्रद्धांजलि देने के लिए आज एकजुट हुए हैं। दोस्तों ये देखिए, ये भीड़, ये मीडिया, ये सब देखकर आपको इतना तो एहसास हो ही गया होगा कि लोगों के दिलों में MGR और Jayalalithaa जी के लिए कितनी रिस्पेक्ट है। उनको यहाँ पे अभी भी भगवान माना जाता है। उनकी श्रद्धांजलि, मतलब उनको श्रद्धांजलि देने के लिए ये लगा लो कि बहुत सारे लोग उमड़े हुए हैं यहाँ पे, श्रद्धांजलि देने पहुँचे हुए हैं यहाँ पे, और मीडिया वगैरह भी काफ़ी हैं। और
सो, दोस्तों देखा आपने यहाँ पे MGR और Jayalalithaa के लिए लोगों के दिलों में कितनी रिस्पेक्ट है, कितने इमोशन है। यहाँ पे लोग दूर दूर से उन्हें श्रद्धांजलि देने के लिए पहुँचे हुए हैं।
और ये ऑडिटोरियम की एंट्री से थोड़ा सा पहले और आ, मतलब हॉल के बीच में आ, एक नेचुरल पॉन्ड टाइप बना रखा है जहाँ पे आप लोग जो है पिक्स वगैरह क्लिक करवा सकते हैं नेचर के साथ, और लोग यहाँ पे टाइम स्पेंड भी करते हैं थोड़ी देर रुककर। और यहाँ पर आपको Jayalalithaa जी और MGR की प्रतिमा मिल जाएगी जहाँ पे लोग जो है हार वगैरह चढ़ाकर अपनी रिस्पेक्ट प्रकट करते हैं।